एक अगर मैं पूछूं कि आपकी Lifestyle, क्योंकि हमारे दर्शक तो बड़े उत्सुक रहते हैं कि सुबह से लेकर रात तक दिनचर्या क्या होती है आपकी, कितने बजे उठती हैं, क्या करती हैं अपनी हेल्थ के लिए या अपने सामाजिक कार्यक्रमों के लिए, किस तरीके से आप टाइम मैनेज करती हैं?
मैं बहुत जल्दी उठती हूँ क्योंकि अब जब से राजनीति में आई हूँ तब से तो सात आठ बजे छः बजे उठ जाती हूँ।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आजकल तो समय बिल्कुल नहीं मिलता और जब मैं सांसद हूँ, अभी भी सांसद ही हूँ राजसमंद से, तो मुझे राजसमंद कम से कम वीक में चार बार तो मैं राजसमंद में ही होती हूँ।
जी। हम्म।
उसके अलावा दिल्ली में मीटिंग्स होती हैं तो उसमें जाना पड़ता है। जयपुर में तो मैं एक मेहमान की तरह ही रह गई हूँ। मेरे फैमिली वाले कहते हैं कि अरे ये मेहमान है, गेस्ट है, ये आ गई। <laughs> लेकिन जब मैं जयपुर होती हूँ तभी भी ऑफिस जाती हूँ।
हम्म।
ऑफिस में जैसे मेरे स्कूल्स का भी काम होता है, म्यूज़ियम्स का भी देखती हूँ मैं।
हम्म।
उसके अलावा जो भी मिलने आता है क्षेत्र से उनको भी समय देना होता है तो उनको भी समय देती हूँ। फिर थोड़ा बहुत दोपहर में टाइम मिलता है तो फैमिली के साथ कभी-कभी लंच करती हूँ, नहीं तो वो भी फैमिली के साथ नहीं होता है। फिर बस फिर वो पूरा दिन ऐसे ही चला जाता है, किसी भी चीज़ का एक्चुअली टाइम नहीं मिलता। ये तक कि फ्रेंड्स के साथ या मेरे रिलेटिव्स के साथ या किसी के साथ टाइम भी स्पेंड करने का आजकल तो बिल्कुल भी टाइम नहीं। पाँच साल से तो बिल्कुल ही टाइम नहीं मिल रहा किसी भी चीज़ का।
अच्छा, कभी-कभी आप अपनी लंदन वाली ज़िंदगी याद करती हैं, वहाँ की वो जो एजुकेशन का टाइम, मतलब हर इंसान की ज़िंदगी का सबसे ख़ास और सबसे खुशनुमा वक्त होता है जब वो कॉलेज में होता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत केयरफ्री डेज थे वो। अब तो मैं मतलब कभी-कभी तो लगता है वो सपना था, ऐसा कभी हो सकता है क्या दोबारा। लेकिन बिल्कुल बहुत अच्छा टाइम था वो, जब कोई जानता ही नहीं था।
कुछ बताइए ना, लंदन में पढ़ाई, वहाँ का माहौल किस तरीके का था?
जी। जी। उस समय बिल्कुल मतलब कोई मतलब किसी को जानता नहीं, किसी को ये भी नहीं पता था मैं कौन हूँ। तो मुझे जो फ्रेंड्स भी बने वो इसलिए बने क्योंकि वो मुझे पसंद करते थे।
हम्म।
और एक बिल्कुल नॉर्मल Lifestyle थी। घर में आ, मैंने एक अपार्टमेंट लिया हुआ था, तो अपार्टमेंट में मेरी मदर भी बहुत टाइम स्पेंड करती थी मेरे साथ वहाँ। तो बस अपने आप ही सब कुछ करना, खाना बनाना, घूमना, बिल्कुल नॉर्मल जो सब लोग करते ही हैं। फ्रेंड्स के साथ जो लाइफ होती है वो मूवीज़ देखना, बाहर जाना, शॉपिंग, ये सब चीज़ें। <laughs> ये, ये तो I think सभी की Lifestyle होती है उस समय की। पर बहुत केयरफ्री डेज थे वो, बिल्कुल किसी चीज़ की चिंता नहीं थी, कभी सोचा नहीं था कि राजनीति में आऊँगी।
हम्म। हाँ, मैं इसलिए सोच रही थी कि आ, आपने बताया जैसे आप एनजीओ कर रही थी, जनता की सेवा में तो आप लगी हुई थी, बहुत सारे और सोशल वर्क आप कर रही थी, फिर कभी राजनीति में आने के बाद ऐसा लगा कि अरे ये मैं कहाँ आके फंस गई, परिवार के लिए समय नहीं दे पा रही हूँ,
कभी-कभी ऐसा नहीं लगता, फंस गई तो नहीं लगता, लेकिन कभी-कभी लगता है थोड़ा सा समय।
कि मतलब मैं कहाँ से अपने अपनों के लिए समय निकालूं, परिवार के लिए निकालूं, खुद के लिए थोड़ा मी टाइम जिसे कहते हैं वो निकालूं।
देखिए, मी टाइम कहीं ना कहीं निकल ही जाता है और कुछ टाइम बाद परिवार भी समझ जाता है कि इसकी ये लाइफ है और उसी में आप वो भी एडजस्ट करते हैं, फ्रेंड्स भी एडजस्ट करते हैं। तो जैसे ही टाइम मिलता है, चाहे मैं दिल्ली में हूँ या जयपुर में हूँ, तो मेरे कज़न्स, फ्रेंड्स, फैमिली वो अपने आप उस समय मिलने आ जाते हैं, वो टाइम निकाल देते हैं कि नहीं ये इस टाइम फ्री है, उस टाइम हम लोग आके मिल लेंगे। या जब भी जैसे गाड़ी में जा रही होती हूँ तो फ़ोन पे बात करनी है तो उस टाइम कर लेती हूँ। आई थिंक एडजस्ट हो जाता है। पर मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा कि मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं जितने लोगों को हेल्प कर सकती हूँ करूँ। आई थिंक वो जिस उसमें जितनी खुशी है ना, उतना ये लग्जरीज़ में और इस Lifestyle में टेम्प्रेरी खुशियाँ हैं वो। लेकिन एक्चुअल में जब आप किसी की मदद करो, किसी की रोड बनाई, किसी के घर तक पानी पहुंचाया, किसी को कुछ भी अगर आपने अपने एफर्ट से दे दिया या कर दिया उनके लिए, तो जितनी खुशी उसमें मिलती है, जितना सेटिस्फैक्शन मिलता है, वो आपको पर्सनल चीज़ों में नहीं मिलता।